Welcome to my channel. और आज मैं बना रही हूँ आपके लिए मसाला डोसे के आलू। मसाला डोसे की रेसिपी मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो आज बना लेते हैं इसके आलू। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई ले ली और कढ़ाई को मैंने गैस पर रख के अच्छे से गर्म कर लिया। उसके अंदर डाल दिया तेल। तेल को अच्छे से बढ़िया से गर्म कर लें। जब तेल बहुत अच्छे से गर्म हो जाए तो उसके अंदर हम तड़का लगाएंगे। तो चलिए तेल अच्छे से गर्म हो गया। अब इसके अंदर डाल रही हूँ मैं ये राई ज़ीरा का तड़का। तो एक चम्मच राई, एक चम्मच ज़ीरा ले लें आप, उसको तड़का लें अच्छे से। इसको बहुत बढ़िया से तड़का है, अच्छे से एकदम तड़कने लग जाए, खुशबू आने लग जाए, जब तक इसको भूनें आप। तड़का जितना अच्छा होता है आपकी सब्ज़ी इतनी ही अच्छी बनती है। तो तड़का बढ़िया सा लगाएं और फिर इसके अंदर डाल देती हूँ मैं ये प्याज। ये मैंने एक मीडियम साइज़ प्याज को लेकर एकदम बारीक बारीक चॉप कर लिया था। इसको डाल के भी मैं अच्छे से हिला लेती हूँ बढ़िया सा, एकदम हमारे को हल्के से खुशबू आने तक के हिलाना, हमें इसको बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करना, ठीक है। अब मैं डाल रही हूँ ये आठ से दस हरी मिर्ची, इसको भी बिल्कुल बारीक बारीक मैंने चॉप कर लिया था और इसको डाल के भी मैं भून लेती हूँ। ये बहुत टेस्टी बन के तैयार होता है ये हमारा मसाला। इसको आप चाहें तो पराठे के भरावन में भी यूज़ कर सकते हैं, या आप इसके आलू के जो समोसे होते हैं उसमें भी भरावन कर सकते हैं इसके। बहुत टेस्टी बनता है, ज़रूर ट्राई कीजिए आप इसको, ठीक है। इसको भी अच्छे से चला लें आप और थोड़ी सी खुशबू आने तक चलाएं इसको। आप बहुत ज़्यादा मत भूनिएगा, बस हल्का सा भूनिएगा, ठीक है। अब इसके अंदर डाल रही हूँ मैं ये नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, जितना नमक आपको लगता हो। कोई ज़्यादा नमकीन खाता है, कोई थोड़ा कम खाता है, टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं आप। चलिए इसके अंदर मैं डाल रही हूँ ये एक चम्मच भर के मैं डाल रही हूँ तकरीबन हल्दी। इसमें हल्दी का कलर बहुत अच्छा आता है, इसलिए थोड़ी सी हल्दी ज़्यादा डाल दी मैंने इसमें। और उसको भी चला लें, बस दो चार हाथ चला के इसके अंदर बस मैं डाल रही हूँ आलू। तो ये मैंने आधा किलो आलू लेके इसको उबाल के मैंने इसके छोटे छोटे पीस कर लिए थे। इसके छोटे छोटे पीस कर लें, लेकिन इसको एकदम बारीक मत तोड़ें। इसके जो पीस रहते हैं वो बहुत टेस्टी लगते हैं, छोटे छोटे पीस। तो इसको इस तरह से तोड़ के हाथ से ही तोड़िए आप, मैशर से मैश मत कीजिए, वरना एकदम पतले पतले छोटे छोटे बारीक बारीक हो जाएंगे। चलिए इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच शक्कर। मैं डाल रही हूँ ये आधी कटोरी इमली का पल्प। तो इसमें शक्कर और इमली का पल्प ज़रूर ऐड करें, इससे एकदम बढ़िया सा टेंगी सा टेस्ट आएगा हमारे आलू में। तो चलिए तैयार है हमारे आलू। हमें आलू को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, और इसको मैंने गार्निश कर दिया हरे धनिया से। तो हमें इसका आलू का भरता नहीं बनाना, हमें इसको बहुत कम भूनेंगे, बस दो चार हाथ चलाकर इसको उतार लेंगे। तो इस बात का ध्यान रखें कि हमें बहुत ज़्यादा आलू को नहीं भूनना, आलू डालने के बाद बस दो चार हाथ चलाना, सब चीज़ें मिक्स करना है और आलू को तैयार कर लेना। चलिए तैयार है मेरे आलू मसाला डोसा बनाने के लिए, या आप आलू के समोसे बना लें, आलू का पराठे बना लें, जिसमें भी चाहे यूज़ करें। अगर आपको थोड़ी सी भी मेरी रेसिपी यूज़फुल लग रही हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में लगे बेल आइकन को ज़रूर हिट कर दीजिए, लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं एक और ऐसी ही टेस्टी और बढ़िया रेसिपी के साथ। Thank you for watching my video. मेरे साथ आगे भी बने रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में लगे बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए।